पंचायत ने पहलवान बेटू के समर्थन में दिया बड़ा बयान। क्या दिल्ली का दाना पानी अब हो जाएगा बंद? मोदी सरकार को क्या अब आ जाएगा होश? जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। मैं हूं पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं नेशनलचौपाल। जैसा गौरतलब है, रविवार को जिस प्रकार तमाम जंतर मंतर की सड़कों पर पहलवान बेटियों के साथ में दिल्ली की पुलिस ने जो बर्बरता की है और इसी रविवार को नए संसद भवन के उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा हुआ है। प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा इस नए संसद भवन के उद्घाटन पर तमाम जो बड़ी बातें लोकतंत्र को लेकर की गई, उसी लोकतंत्र को चीर चीर कर पूरे जंतर मंतर की सड़कों पर तहस नहस करने का काम दिल्ली पुलिस ने इन तमाम पहलवान महिला बेटियों के साथ में किया। आप तमाम तस्वीरें लगातार हमारे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, जिससे आप समझ पाएंगे कि कितनी बर्बरता के साथ में सलूक किया गया है। ये तमाम वो देश का गौरव है जिन्होंने पूरे दुनिया के अंदर में भारत का नाम रोशन किया है। लगातार प्रधानमंत्री मोदी के माध्यम से इनके इस जीते हुए मेडल का श्रेय लिया गया, तमाम तरीके से इनके ऊपर में बातें की गई। इतना ही नहीं तो जो जंतर मंतर की सड़कों पर बने हुए तमाम महिला कुश्ती खिलाड़ी है, इनको अपने घर परिवार का बताया गया। लेकिन आज अपनी न्याय की गुहार को लेकर जंतर मंतर की सड़कों पर अगर ये बेटियां संघर्ष कर रही है तो मोदी सरकार के कानों में जू तक के नहीं रेंग रही। बता दें कि तमाम तरीके से जो बातें निकल कर आई और उससे जिस प्रकार जो बर्ताव दिल्ली पुलिस के माध्यम से महिला बेटियों के साथ में किया गया, कुश्ती पहलवानों के साथ में जो किया गया है, उसके बाद में जो निर्णय लिया गया कि इन तमाम कुश्ती खिलाड़ियों को जो इंटरनेशनल प्लेयर है, इनको जो मेडल मिले हैं, तमाम मेडलों को ये गंगा में बहा देंगे। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। निर्णय लिया गया था तमाम कुश्ती खिलाड़ियों के माध्यम से कि उनको जिस प्रकार पूरे जीवन के अंदर में अपने खून पसीने की कमाई के माध्यम से जो उन्होंने मेडल को जीता है, उस मेडल का अब कोई अर्थ नहीं रहा रह गया है। आज ये इतने बड़े सेलिब्रिटी होने के बाद, इतनी बड़ी शख्सियत होने के बाद भी इनके साथ में इस तरीके का सुलूक होता है। न्याय के लिए इनको तकरीबन एक महीने से जंतर मंतर की सड़कों पर संघर्ष करना पड़ता है, तो आम जनता का क्या होगा। और इन्हीं बड़ी सवालों के साथ साथ इन लोगों का भी अब मनोबल कहीं ना कहीं टूटता हुआ देखने को मिल रहा है। और इसीलिए इन्होंने इन तमाम महिला कुश्ती खिलाड़ियों ने निर्णय लिया कि अब अपने मेडल को गंगा में बहा देंगे। तमाम किसानों के जो मोर्चे हैं, किसानों का संगठन लगातार पूरे देश के अंदर में चल रहा है, उनके माध्यम से इनके इस निर्णय को, इनके माध्यम से लिए गए इस निर्णय को रोका गया और एक बड़ा बयान कहीं ना कहीं सामने निकल कर आ रहा है, जो इस वक्त का सबसे बड़ा बयान माना जा रहा है, जो कि आने वाले समय में जो दिया गया बयान है ये अमल में आ जाता है तो दिल्ली बड़ी ही परेशानी में आ जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं कि जिस प्रकार खाप के प्रधान बलवंत ने चरखी दादरी में कहा है कि जिस प्रकार पूरे दिल्ली के अंदर में जो बर्बरता इन तमाम कुश्ती खिलाड़ियों के साथ में हुई है, ये चीज़ें देश और दुनिया से छुपी नहीं है, जो कि पूरी तरीके से जगजाहिर हो चुकी है। जो बर्ताव दिल्ली पुलिस ने इन तमाम महिला कुश्ती खिलाड़ियों के साथ में किया है, इसका बदला कहने के लेना पड़ेगा और इसका बदला ये जो खाप पंचायत है किसानों के माध्यम से संगठित होकर लिया जाएगा। और इसी के साथ साथ और एक बड़ा बयान दिया गया है, जो कि कहा गया है खटकई टोल कमेटी प्रधान सलबीर बरसोला के माध्यम से। इनका यह कहना है कि दिल्ली को जिस प्रकार बड़े तादाद में सब्जियां, फल, दूध, ये तमाम चीजें जो मुहैया करवाई जाती है, दिल्ली को बड़े पैमाने पर ये हरियाणा से खास तौर पर ये चीजें आती है, ये पूरी तरीके से बंद कर दिया जाएगा, जिसके कारण दिल्ली की कहने की समस्याएं बढ़ सकती है, परेशानी में दिल्ली आ सकती है और उसका पूरा का पूरा खामियाजा मोदी की भारतीय जनता पार्टी की सरकार को भुगतना पड़ेगा। ये तमाम बड़े बयान इस खाप पंचायत के माध्यम से लिए गए हैं, जिसको लेकर लगातार सुर्खियां बनी हुई है और इन तमाम बातों से आप समझ पा रहे हैं, कल्पना कर सकते हैं कि हरियाणा और एक खाप पंचायत के माध्यम से अगर ये निर्णय लिया गया है और ये असल सच साबित हो जाता है तो दिल्ली के लिए कितनी बड़ी परेशानियां हो सकती है। तमाम जो साधन है कहीं ना कहीं रुक जाएंगे, उत्पादन की चीजें रुक जाएंगी और इसी के साथ साथ समस्याएं जिस तरीके से बढ़ेगी, इसलिए इसका पूरा का पूरा जो खामियाजा मोदी सरकार को भुगतना पड़ेगा, आम जनता को कितनी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, ये बहुत गंभीर सवाल कहने के बने हुए हैं, जो कि लगातार लोग सुर्खियों में बने हुए हैं और इसके ऊपर में अपनी अपनी प्रतिक्रिया भी दे रहे हैं। आप समझ पा रहे हैं कि इस देश के अंदर में आज ऐसा निर्णय लेने के लिए तमाम महिला कुश्ती खिलाड़ियों के माध्यम से निर्णय लिया गया है और इस खाप पंचायत ने ये कहा भी है कि अगर महिला कुश्ती खिलाड़ियों के साथ में इनके माध्यम से अगर कोई निर्णय लिया जाता है, उसके बाद में हम इस कही हुई बात पर पूरी तरीके से अमल करेंगे और मोदी की सरकार को चेताने का काम करेंगे, जो कि कहीं ना कहीं पूरी तरीके से एक कुंभकर्ण की नींद में सोई हुई नजर आ रही है, जिसको ये नहीं दिख रहा है कि किस प्रकार नए संसद भवन के उद्घाटन पर प्रधानमंत्री मोदी लोकतंत्र को लेकर डींगे हाँकते हैं, लेकिन उसी दिल्ली के अंदर में जंतर मंतर की सड़कों पर उसी संसद भवन के पास ही में तमाम महिला कुश्ती खिलाड़ियों के माध्यम से जो विरोध प्रदर्शन किया गया, इनके ऊपर में किसी भी प्रकार की कोई नजर देखने को इनकी नहीं मिलती। ये इनका जातिवादी जो चेहरा है जगजाहिर हो चुका है, जो बार बार मैं कहता हूं और बार बार भारतीय जनता पार्टी के लिए जो जो पूरी तरीके से बात अमल में आती है कि जिनके खाने के दांत कुछ और और दिखाने के दांत पूरी तरीके से कुछ और साबित होते हैं। इस पूरे मसले को लेकर क्या आपकी राय प्रतिक्रिया है, लिखकर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और खाप पंचायत के माध्यम से जो निर्णय लिया गया है, ये निर्णय अगर सच साबित हो जाता है तो इसके क्या परिणाम होंगे, इसे भी हमें लिखकर जरूर बताएं। बने रहे नेशनल चौपाल के साथ, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।